पूरुष डॉक्टर नर्स तकनीसियन आदी कर्मी भाग लिए। सीवान से राज स्पांडे की रिपोर्ट। पूरुष डॉक्टर नर्स जो भी हैं जितने परसन है वह बहुत इज़्जत करते हैं। पूरुष डॉक्टर नर्स जो जो इसे ज़ादा काम लिया जाता है उसके मुकादमें। अब ऐसा है पहले जैसे क्या होता तो हमने जानते हैं। जब से हम आए हैं रूटीन वर्ट होता है। रूटीन से काम होता है मरीज की सेवा बहुत हो रही है। इतना वर्ट पर गया है हमरी स्टाप लोगों पे कि उन्हों से प्रियम से नहीं काम करेंगें। अगर बोलेंगे तो यह लोग काम करना छोर देंगे। अनुदी क्या तुछ दिप्तबाती है। यह हम करें हैं मतलब मेरा देर साल होने माला है। जब से मकाम करें तक से यही देखने हैं। तो हम लगभग देर साल श्टाप क्यास बास में है। कि यह उनका भी ऐसा नहीं हुआ है। कि सार मतलब जैसे सुपर हो गया है। नाशी मेर श्टाप हो गया है। दोक्टर हो गया है। उनके लिए कुछ एष्टर आई जग है। सारे लोगों से हुआ आप ही कहती बात करते। और अच्छ असा नहीं लगा है। आपके होस्पिटल में इस तरह कायोजन किया गया है। क्या संदीश दिना चाहते हैं इस समारो के और इस समयार के माध्यम से। मैं फुरे शीवान वास्यों को, भीहार वास्यों को और तेश वास्यों को यह पताना चाहता हूं कि नारिया आज बी किसी भी मामले में किसी से कम नहीं है और इंफेक्ट देखा जायतोर वह जाधा सच्छम है हर्विजों में मैं अपने खुद से ही अपने । मुझे लगता है कि जितना मेरे मादर मेरे शिस्टर का चाहिए मेरे वाइफ का जितना इंपक्त हुआ है और चाहिए एक complete मैन बनाने में जो एक जरनी है जो चल रहा है उन्हों का जो योगदान है बहुती इसलानी है क्योंकि पुरुस कभी भी उसमें और जा रहती है हैं कहां गणबर बेदा है क्योंकि उनके लिए अगर देखा जा तो हम लोग तो पुरा दुनिया हमारे लिए उनके लिए हम लोग हैं लेकिन हां उनके लिए हम perfect पुरा दुनिया हम ही है तो इंफेक्ट और हॉस्पिटल्स में तो बहुत ही होगदान है क्योंकि जो लेडीज में जो नर्सिंग का जो स्किल है सेवा भावना होती है वो कभी पूरुत हिसाब से करी नहीं सकता है आपके इस अंसान में लगबग मतलब 40 परसेट जो स्टाफ है उसमें लेडीज है तो आप तो जो है यह ऐसा यहां पर क्या मतलब एक चीज नया करना चाहते हैं अपने हमारा तो मिशन है हमारे पूरा मिशन विजन में हमारा जो प्रिंस्पल है कि वी वांट टो है 50 परसेंट ओमें ओमें इन आर और अर्गनाईजेशन लेकिन यह जगह का भी फड़ा लिमिटेशन है कि आपके पास हर जगह पे नहीं मिल पाती है लेडीज और हमारा यही मानना है कि उमें कहीं इसका प्रोफेशनल इंपॉर्टेंस है सबसे बढ़ा है कि एक उमें अगर आपके और अर्गनाईजेशन में आ जाए ना तो आप आपका सिस्टम सही हो जाता है जो खराब चीजे हैं कल्चर है लड़का सब्य हो जाएगा वो किसी से बात करने का तरीका वेहतर हो जाता है मैं अपने बीजनेस के हिसाब से सोचू ना जिस भी मेरा टार्गेट है कि हर डिपार्टमेंट में मेरे एक उमें स्टाफ होना चाहिए टार्गेट के हिसाब से ताकि अगर एक लेडिज आ जाएगी नहां पर वह वो सिस्टम वाकी लोग दुरुष्ट हो जाता है उनका ब अश्चा करें यह जब से आपके स्टाफ में महिलाओं का इन लडकि før का जादा भागी दारी ईवा है तब से आपके होस्पीटल में आपका जो काम है उसमें बढतरी हुई हह या क्या चिंद्य जाय है पढ़ोत्री भी हुआ है लेकिन जो सबसे बड़ा चेंज हुआ है ना कि पहले जो कंफ्लिक्ट बहुत होता था पैसेंट आता था जगड़ा करता था इंफेक्ट वो कम हो गया है यानि कि इसका मतलब है यह है कि कहीं न कहीं हमारा बहवार आजेटीव थोड़ा पहले से कर रहा है यह बहुत कम हुआ है दूसरा चीज कि अगर प्रोफेशनल हिसाब से करें कि जिसे हम लोग का जो एक सेल है कि भाई हम लोग हद दिन जाके मरीज को अपना बताते हैं कि आपको जमा करना चाहिए यह काम हमने अपने लेडी स्टाफ को दिया हुआ हूँ जाके करत स्टाफ काम करते हैं इंके लिए इनके लिए अकोमेंडेशन देना या कुछ ऐसा क्या आपके आपको वगर नहीं देते हैं कोयी अपनेशन भी नहीं देते हैं लेकिन हम लोग के पास internal एक इंलों के लिए गरिशानज का इकसेल है कि अगर को कोई किसी तरह की हरास्मेंट होता है तो उसको देखने के लिए एक से हैं और हम परस्टाली चीज़ को देखते हैं कि अच्छा कल्चर की कोई भी हमारे घर की लड़की यहां पे काम कर सके अशे में आदमी का धार ना होता है कि ऑस्पिटल में काम करना माना लीडिस का अच्छा नहीं आई है वो चीज, नहीं हो हमारे होस्पितल में. और यहां पे अच्छे घर की लड़कियां भी एक इज्जत के साथ, सम्मान के साथ काम कर सेंगे. इस चीज को हम लोग परस्णारी लेबल पर करते हैं, क्या भोगर तो हम लोग नहीं कर पाते हैं. रहने के लिए भी हम लोग ने अलग से सम लोग लोकल ही लेडिस हैं तो अपने घर ही चले जाते हैं रहने का भी कोई वेवस्ता नहीं है लेकिन मुझे इस बात का प्राउड है कि सिवान में एक अकलौता ऐसा ओर्गनाईजिशन है जहां पे एक साथ 40-50 लेडिस काम कर रहे ह क्षिशन मुझे तो नहीं लगता आपको कोई पता हो तो हमको इस बताईएगा ये नाइट मुझे माने और ब करते हैं भी हम कोई जोगा तरह आए लोग技 में अक्याषक याजचने अब एभी है